उस्वालेकुम्, आजकी इस वीडियो के अंदर हम स्ट्रक्चर्ट्चर आफ स्केलिटल मसल को डिटेल से स्टडी करेंगे previous lecture ये अंदर हमने muscles की type को study किया था जिसमें हमने देखा था हमारी body में तीन type के muscles मौझूद होते हैं smooth muscles, cardiac muscles and skeletal muscles ये तिनों muscles कौन-कौन सी location पर मौझूद होते हैं और क्या function पर फार्म करते हैं ये हम study कर चुके हैं so skeletal muscles जो होते हैं skeleton के round मौझूद होते हैं यानि bones के साथ attach होते हैं bone को movement परवाइड करते हैं so skeletal muscles का function क्या होता है movement परवाइड करना bone को और ये movement voluntary होती है यानि हमारी मर्जी से हो रही होती है यानि हमारी मर्जी से skeletal muscles को signal जाते हैं और ये skeletal muscles contract करते हैं और बॉन को मूव करवाते हैं तो इस वीडियो के अंदर हम स्केलिटल मसल की स्ट्रक्चर वो डिटेल से स्टड़ी करेंगे जब हम इस स्ट्रक्चर समझ आ जाएगी तो डेफिनेटली नेक्स्ट जो मेकनिसम आफ कंट्रेक्शन है उसे डिटेल से हम समझ पाएंगे जो के न आटेज्ट करवाते हैं ठीक है अफ इसे यो समझ लैं कि यह धागे से होते हैं रिष्यां से होती हैं जो कि मसल को बाazioni के साथ इसके करवाती है इनकी इपनी प्र यह मसल में cover करेंगे तो यहां पर यह muscle आगी है लेटसेग यह biceps का muscle है इसे उपर से slice कर लिया हमने skin को अटा दिया तो अंदर यह गौश्ट हमें नज़र आ रहे तो बैसिकलिए muscle क्या होते है गौश्ट होते है राइट यह हमें नज़र आ रहे तो इसे ऐसे ठीक है, जब हम इसे slice करके अंदर से देखते हैं, तो अंदर हमें कुछ bundle से नज़र आ रहे हैं, आप देख वा रहे हैं, यह एक bundle, यह दूसरा, यह बहुत सारे bundles नज़र आ रहे हैं, इन bundles को muscle bundles या physical कहा जाते हैं, ठीक है, अच्छा, इन bundles के अगर आप देखें, तो black color मे मैंने एक और covering सी बनाई हुई है, यह एक और protective coating होती है, जिसे perimysium कहा जाता है, clear हो गया, यानि सब से उपर वाली covering, epimysium, जब हम उसे slice करके अंदर देखते हैं, तो अंदर बहुत सारे bundle हमें नज़र आते हैं, हर bundle के एक और protective covering होती है, जिसे perimysium कहा जाता है, ठीक है, ओ protective covering होती है, जिसे endomysium कहा जाता है, तो यानि के सब से अंदर वाली covering, protective covering होती है, अब endomysium को अगर आप देखें तो इसमें आपको कुछ dots से नज़र आ रहे हैं, यह dots से basically अंदर को elongate हुए हैं, यानि अंदर तक dewy lines ही हैं, तो इस egg line को जब हम zoom करते हैं, तो यह एक cell होता ह हैं, ठीक है, या फिर, क्योंकि इस cell के अंदर आपको बहुत सारी nucleus देखने को मिलेंगा और यह बहुत लंबा cell होता है, पतल होता है, लेगन बहुत लंबा होता है, इसलिंडरिकल होता है, इसलिए sometimes scientist इसे cell नहीं बुलाते है, बलकि इसे syncytium बोलते हैं, syncytium, अब syncytium का मतलब क्या है, यानि बहुत सारे cells जब आपस में मिलते हैं, तो जो cell बनता है, उसे syncytium कहा जाता है, बेसिकली यह cell connection of different cells होता है, और यह complete long cell बन जाता है, इसलिंडरिकल जिसे muscle fiber, muscle cell या syncytium different नाम दिया जाता है, अब अगर आप muscle fiber के cell को देखें, तो इसमें आपको strip से नज़र आएंगी, यानि लाइने से नज़र आएंगी, यह लाइने क्यों होती हैं, या अभी हम दोड़ी देर में देखने वाले हैं, बट यह लाइने basically present हो जो के proteins होती हैं, लंबी-लंबी, thread-like, cylindrical proteins होती हैं, जो अंदर इस त्रीके से गई होती हैं, और इन proteins के अंदर strips, यानि लाइने से band से मुझूद होते हैं, जो के overall cell के अंदर भी हमें देखने हो मिलते हैं, जब light microscope की मदद से हम देखते हैं, तो यह लाइने से हमें नज़र जाती है, जब electron microscope में हम देखते हैं, तो यह proteins भी हमें differentiate होके नज़र आने लगते हैं, यहां तर clear हो गया, दुबाराज मैं आपको बताता हूं, यह bone के साथ muscle tendon के मदद से attach होता है, और जब हम muscle को देखते हैं, slice करके skin attack, देखते हैं, तो muscle के एक protective covering होती है, जिसे happy myseum कहा जा है, तो एक bundle को जब हम zoom in करते हैं, तो उसके अंदर muscle के cells मुझूद होते हैं, पतले cylindrical cells, और यह cells बहुत सारे combination में मुझूद होते हैं, और उनके एक protective covering होती है, जिसे endomyseum कहा जाते है, clear हो गया, तो यह muscle fiber का cell है, जिसे muscle cell, muscle fiber या syncytium कहा जाता है, इसके अंदर myofibrils, यानि ने यहां पर zoom in कर लिया, तो यह एक short length of muscle fiber के cell की है, right, तो जब हम इसे गोर से देखें इस cell को तो आप देख पा रहे हैं कि यहां पर एक dark band है, फिर light band है, dark band है, light band है, dark band है, so इस तरीके से आपको कुछ दारें से नजर आ रही है, dark and light band की, ठीक है, तो यह जो धारें हैं, य कर रही होती है, यानि striated बना रही होती है, इन muscles को, इन muscles के अंदर line है, हमें इन structures की, इन bands की वज़्जा से नजर आ रही होती है, यह bands किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं, इसे मजीद detail में अभी हम थोड़ी देर में देखते हैं, यहां पर simply आपने देखा कि कोछ light और dark band मौ structure होती है, इसे सारको मेर कहा जाता है, ठीक है, और यह इसके अंदर definitely, यह muscle fiber का cell है, इसके अंदर myofibrils मौजूद होते हैं, जिसे अभी हम zoom करके देखने वाले हैं, तो यह muscle fiber है, इसमें बहुत सारे nucleus excellentrical cell के अंदर मौजूद हो सकते हैं, तो मैंने आपको बताए, यह जो bands है light और dark band, जिसे हम सारको मेर भी कहते हैं, यानि यह एक functional unit है, light, दो light band आगया, एक dark band आगया, इसे सारको मेर कहा जाता है, और यह functional unit है, contractile unit है muscle का, और इसी सारको मेर की present की वज़ा से, skeletal muscle के अंदर हमें strips, यानि striation रेखने को मिलते हैं, clear हो गया, okay, let's say, अब इसका थोड़ा lines है, यह इसे हम zoomin करते हैं, तो यह इसकी cell membrane हा गी, but muscle cell की जो cell membrane है, उसे सारको λेमा कहा जाता है, यानि plasma membrane या cell membrane जो muscle cell की होती है, उसे सारको लेमा कहा जाता है, ठीक है, अच्छा, cell के अंदर का जो side pytलासम होता है, ऊसे सारको बलासम कहा जाता है, MitoCountry- or MitoCountry- भालेंगे इस किलावा अगर आपको Endoplasmetic reticulum देखने भालेगा जो basically smooth endoplasmetic reticulum होता है smooth endoplasmetic reticulum muscle के smooth endoplasmetic reticulum सारcoplasmic reticulum कहा जाता है इस किलावा अगर आप गोर कहने तो ये जो cell membrane है जिससे सारकोलेमा कहा जाता है इसमें कुछ hollows से मुझूद होते हैं जिसमें एक tubule सी अंदर को गी होती है invaginate होई होती है cell के अंदर तो ये एक ट्यूब सी जो बन रही है इसे transverse यä T-tubule simply कहा जाता है transverse system tubule भी कहा जाता है या T-tubule आप इससे क्यादे ठीक है तो इस त्रीके से एक T-like structure बन रही है, राइट, ओके, अगर आप इस T-tibule को देखें, तो इसके एक गेद सार्कोप्लास्मिक रेटिकुलम जानी के smooth endoplasmik reticulum मुझूद है, ठीक है, तो यह एक triad structure बन रही है, आप देख पारें, एक T-tibule है और दोनों साइट पर endoplasmik retic reticulum है, यानि के सार्कोप्लास्मिक reticulum है, ठीक है, तो जब आप इसे देखते हैं, जूम इन करके, तो आपको नजर आ रहा है, यह basically क्या है, यह एक myofibril है, यह complete egg structure, यह एक myofibril है, जिसे मैंने zoom in किया हुआ, तो myofibril के ऊपर endoplasmik reticulum attach है, और T-tibule आ रही है, और अंद पूरे, बहुत सारे muscle cells जब contract होंगे, तो पूरा muscle contract होगा, तो यह mechanism इस तरीके से चलता है, तो यह myofibril आ गया, mitochondria मुझूद होते हैं, जो energy produce कर रहे होते हैं, सार्कोप्लास्म होता है, जो के cytoplasm of muscle fiber होता है, फिर सार्कोलेमा plasma membrane होती है, प्लास्मा membrane के अंदर एक invagination होती ह है, अंदर तक गी होती है, इसे टी-टी-वियूल कहा जाता है, इस के रिद्गे एंडोप्लास्मी रेटिकुलम होता है, जैसे सार्कोप्लास्मी रेटिकुलम कहा जाता है, यहां पर केल्शियम स्टोर होता है, और केल्शियम का बड़ा important role होता है, contraction of muscle fiber, तो यह हम थोड़ on microscope की मदद से देखते हैं, तो हमें यहां पर कुछ different structures नज़र आती है, यानि protein सी नज़र आती है, जिसमें कुछ protein मौटी हैं, कुछ पतली हैं, यह जो मौटी protein हैं, यह पतली protein हैं, इनकी वज़ा से light और dark band बनता है, यानि यह मौटी protein आपको नज़र आ रही हैं बीच में, यह thick proteins हैं, ठीक है, यह thick proteins क्या करती हैं, dark band शो करती हैं, और यह जो thin proteins हैं, बक्षे पर मौझूद हैं, यह light band शो करती हैं, clear हो गया, तो जैसे कि मैंने आपको बताया है, दो light band के दिरम्यान जो एक dark band होता है, इस complete unit को structure को सारको मेयर कहा जाता है, ठीक है, तो basically यह सारको मेय contract हो रहा होता है, ठीक है, तो एक सारको मेयर को जब हम zoom in करते हैं, मैंने आपको बताया, electron microscope की मदद से, तो हमें इनकी structure को detail से देखने को मिलते है, तो सारको मेयर को जब हमने zoom in कर लिया, तो हमने देखा यहां पर एक dark band आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, यह यहां पर भी इस तरीके से, dark band center में आपको देखने को मिलता है, इस किलाबा center में एक, यहां पर मैंने blue color की line लगाई हुई है, यह blue color की line है, जिसे क्या कहा जाता है, M line, यह M disk कहा जाता है, तो basically यह protein होती है, जो के इस thick protein को पकड़े हुआ जाती है, center के अंदर, तो इसे M line कहा जाता है, अब सारकुमेर की जो end portion है, उन्हें हम देखें, तो वहाँ पर भी एक protein होती है, जो zig type की हमें देखने को मिलती है, तो इसे Z line कहा जाता है, यह Z disc कहा जाता है, यह भी एक protein है, जो के thin filament को अपने साथ attach की होती है, thin filament को पकड़े हुई होती है, thin filament और thick filament कौन सी protein है, यह भी हम देखने वाले हैं, तो यहाँ पर मैं आपको जरा सा बताता हूँ, कि यह एक सारकुमेर है, सारकुमेर के जो end portions हैं, वहाँ पर Z line, Z disc मौजूद होती है, Z disc के साथ thin protein मौजूद है, center में जब हम आते हैं, तो center में एक और protein है, जिसे M line कहा जाता है, और यह M line के साथ thick protein मौज होता है, तो अगर आप देखें, जहां से, यहां से अगर हम देखते हैं, तो यह एक ऐसा portion है, जो कि dark, बहुत ज्यादा dark नजर आता है, तो इसे A band कहा जाता है, A जानी N isotropic band, ट्रॉफिक, और यह dark band होता है, ट्रॉफिक, यह dark band होता है, तो यह basic अली, यह वाला portion हमें dark नज होता है, muscle cell के अंदर, इसे A band कहा जाता है, ठीक है, अच्छा, अब आप यहां से देखें, यह वाला portion, यहां से लेगे, यह दूसरे सार्गो मेर के यहां तक, यह वाला जो portion होता है, इसे A band या isotropic band कहा जाता है, ठीक है, isotropic band basically light band होता है, यह जो आपको light band नज़रा रहा है, यह isotropic band है, ठीक है, अब अगर आप देखें, तो यहां पर एक center वाला portion है, जिसमें सिर्फ thick filament या thick protein आपको देखने को मिलती है, तो यह वाला जो portion होता है, इसे H band या H zone कहा जाता है, जो basically यहां से थोड़ा सा light होता है, यानि A band में यह वाले portion बहुत ज़्यादा dark होंगे, क्यों dark होंगे, कि इसमें यह thick filament भी है, thin filament दोनों combine होके आ रहे हैं, और center से थोड़ा सा light होगा, और उस light portion को H band या H zone कहा जाएग जोगी, अब अगर हम इसे zoom in करके देखें, thick filament और thin filament को, तो हमें देखने होंगे, यह thick filament है, thick filament basically fibrous protein से मिलकर बना होता है, यानि दागे की तरह proteins होती है, और बहुत सारे, तकरीबन 400 units आपस में मिलती है, और एक thick band बनता है, so thick filament, thick band को myosin कहा जाता है, यानि यह protein कौन सी है, myosin के लाती है, ठीक है, यानि यह center वाली protein कौन सी है, myosin protein है, जो basically fibrous protein है, बहुत सारी fibrous protein आपस में मिली है, और thick filament बना, ठीक है, अब यह thick filament का जो head होता है, यह इस तरीके से बाहर को निकला होता है, और यह globular होता है, यानि head जो है, वो globular होता है, बाकी fibrous protein होती है, so head उपर को निकला होता है, और head का बहुत important role होता है, contraction में, जो आगे वाली video में हम cover करेंगे, okay, जब हम thin filament को देखते है, red color में, यहाँ पर तो आप देख पा रहे हैं, यह goal goal सी protein से मिलकर बना हुए, so basically दो, let's say, यह actin protein है, इसका monomar है, यह दूसरा है, so इस तरीके से यह monomar आपस में मिलते जाएंगे, और a long thread बनेगी, फिर इसी तरीके से एक और unit इनके इस तरीके से overlap करते वे मिलेंगे, so एक thin filament की दारें से बनती जाएंगे, ठीक है, so इस तरीके से रोब आप समझ लें, lift ही जा रही है, so दो polymers आपस में lift जाएंगे, तो एक thin filament complete बन जाएगा, इस के लावा thin filament के उपर एक tropomyosin protein भी मुझूद होती है, जो क्या function पर फार्वाम करती है, next video मैं cover करेंगे, और troponin protein भी मुझूद होती है, इन protein का भी बहुत important role होता है, और यह जो thin filament होता है, यह globular protein से मिलकर बना होता है, so hopefully आपको समझाई होगी, मैं अभी थोड़ा सा revise क कर लेता हूँ, whole lecture को, ताकि आपको मजीद clarification हो जाए, मैंने आपको बताया है, skeletal muscle, skeleton के साथ attach होता है, यानि bone के साथ attach होता है, structure के जरी attach होता है, उसे tendon कहा जाता है, structure को जब हम zoom in करते हैं, तो, यानि यह slice out करते हैं, skin को अड़ाते हैं, तो नीचे हमे skeletal muscle देखने को मिलता ह skeletal muscle के उपर की protective covering को epimicium कहा जाता है, यसे जब हम काटते हैं, तो अंदर कुछ bundles नजर आते हैं, जिने muscle bundle या physical कहा जाता है, फैसिकल के एक protective covering होती है, जिससे perimicium कहा जाता है, तो एक muscle bundle को जब हम zoom in करके cut करते हैं, तो वहाँ पर भी अंदर हमें कुछ bundle like structure नजर आती है, जिसके protective covering को endomycium कहा जाता है, उसके अंदर बहुत सारे muscle cells मौजूद होते हैं, जिने muscle fibers या syncytium कहा जाता है, तो यह muscle fiber का cell है, इसमें आपको steps यानि धारें से नजर आती हैं, और इसमें myofibrils भी मौजूद होते हैं, जब हम इसे zoom in करके देखते हैं, तो हमें इसमें कुछ light और dark band नजर आते हैं, so dark band, light band, dark band, light band, इस तरीके से नजर आते हैं, so जो दो light band होते हैं, उनके दिरम्यान एक dark band होता है, इस complete structure को, सारको मेर कहा जाता है, जो contractile unit होता है, so basically यहां पर मैं आपको उता दूँ, कि जब muscle contraction होती है, तो यह Z line आपस में pass आ जाती है, ठीक है, और यह इस तरीके से muscle contract होता है, यानि सारको मेर contract हो रहता है, so functional unit muscle cell का क्या है, सारको मेर है, और muscle fiber मैंने आपको बता है, multi nucleated होता है, बहुत सरे nucleus आपको देखने हो मिल लेंगे, so इस cell को जब हमने zoom in किया, तो हमने देखा कि जो plasma membrane cell membrane होती है, muscle fiber की, उसे सारको लेमा कहा जाता है अंदर जो cytoplasm होता है, उसे सारको प्लासम कहा जाता है, माइटो कार्टरिया भी देखने हो मिलते हैं, और endoplasmic reticulum को सारको प्लासमिक reticulum कहा जाता है, इसके लावा जो cell membrane है, उसके अंदर इन्वेजिरेशन मुझूद होती है, जिससे transverse या T-tubule कहा जाता है, T-tubule के endoplasmic reticulum, यानि सारको प्लासमिक reticulum मौझूद होता है, जब मसलने contract होना है, तो signal इस तरीके से travel करना है, T-tubule से आना है, और सारको प्लासमिक reticulum की तरफ जाना है, यहां से calcium release होगा, और myofibril फिर contract होगा calcium के release की वज़ए से, यानि calcium अपना role play करेगा, जो next video में हम cover सो यह एक myofibril है, जो cylindrical होते हैं, पूरे cell के अंदर, बहुत सारे myofibrils मौझूद होते हैं, एक myofibril को जब हम zoom in करते हैं, तो उसमें जो light band है, और center में dark band है, इस portion को मैंने पहले भी आपको बता है, सारको मेर का जाते हैं, इसको जब हमने electron microscope के अंदर देगा, तो हमने जोती है, जिसके वज़े से, यह center में arrange होती है, तो उस region को M line कहा जाता है, ओके, फिर side पर जब हम देखते हैं, तो कुछ thin proteins आ जाती है, जो के, एक Z line, यानि different type of proteins के साथ attach होती है, जैसे Z protein या Z line कहा जाता है, तो यह एक Z disc बन रही है, तो Z disc आगी, उसके दिरम्यान center वाली portion में thick filament मुझूद है, ओके, अब इन bands को different नाम दिया जगे हैं, जो dark band होता है, उसे A band कहा जाता है, N isotropic या dark band कहा जाता है, ठीक है, इसमें जो center portion होता है, जिसमें सिर्फ thick filament आपको देखने हो मिलेगा, उसे edge band या edge zone कहा जाता है, और जो light portion है, जिसमें आपको सिर्फ thin filament और Z line देखने हो मिलेगे, वो eye band आ जाता है, जिसे isotropic या light band कहा जाता है, जब हम इसे मजीद zoom in करते हैं, तो हम देखते हैं कि यह जो protein है, यह myosin से मिलकर बनी हुई, यह thick filament, fibrous protein होती है, बहुत सारी units आपस में बनते हैं, और thick filament बनता है, और इनके head जो है, इस तरीके से उपर को निकले होते हैं, और head जो है, वो globular होते हैं, इसके लावा thin filament में हमने देखा, actin protein से मिलकर बना होता है, thin filament, और यह दो polymer alpha actin protein आपस में इस त detail से cover करेंगे, और यह जो thick filament के heads होते हैं, यह basically thin filament के साथ attach करके, thin filament को अपनी तरफ खेंचते हैं, so thin filament इस तरीके से center भी जाता है, और contraction of muscle fiber हो रही होती है, so काफी detail lecture हो चुका है, lecture मुश्किल भी है, आप इसे दो बार देखिए, so hopefully आपको lecture समझ में आया होगा, next lecture के अंदर ह मेकनिसम आप कांट्रेक्शन को study करना है, तब तक के लिए मुझे अजाज़त दे है, शुक्रिया, अल्दा आपेस,